Hello students, I am Kalpana Mishra and welcome back to our YouTube channel. Students, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास एट्थ का Social Science का पेपर जो कि आपका ट्वेंटी फिफ्थ फेब को है। तो जल्दी पेपर शुरू होने वाला है। शांति गेस पेपर अभी मुझे मिला नहीं है, जैसे ही मिलेगा मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगी। तो अभी ये बोर्ड का सैम्पल पेपर इसका Solution है, ठीक है। तो जब तक आप सबसे पहले बोर्ड का सैम्पल पेपर करो, ठीक है, और दो जो है इसमें प्रैक्टिस पेपर सॉल्व है पूरे, आप उनको भी सॉल्व करो। साथ में फिर नेक्स्ट वीडियो में आपको टेन अनसॉल्व पेपर दूंगी ताकि आपको प्रैक्टिस हो जाए कि पेपर में किस तरीके के क्वेश्चन आएंगे। और फिर जैसे ही मेरे पास शांति गेस पेपर आता है मैं आपको शांति गेस पेपर प्रोवाइड करा दूंगी, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक शेयर करना, हमारे Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है उसको जरूर ज्वाइन करना। लिंक के थ्रू नहीं ज्वाइन होता है तो टेलीग्राम एप्लीकेशन पर जाकर Kalpana 17 सर्च करना, आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो इंग्लिश मीडियम के बच्चों के लिए मैं शांति गेस पेपर अपलोड कर चुकी हूँ फुल्ली, उनका सैम्पल पेपर भी जल्दी आ जाएगा फुल Solution के साथ। अभी ये पंजाबी मीडियम का सैम्पल पेपर है Solution के साथ, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये है बच्चों सबसे पहले आपका स्ट्रक्चर ऑफ पेपर 2022-23 का। जैसे कि आपको पता है कि लिखित पेपर आपका सत्तर नंबर का होगा, बीस नंबर का आपका प्रोजेक्ट वर्क होगा और दस नंबर की आपकी सीसी होगी, ठीक है। तो इस तरीके से आपका पेपर होगा। इतने पार्ट्स होंगे आपके। फर्स्ट पार्ट में वन वन मार्क्स के पंद्रह क्वेश्चन, मतलब छोटे छोटे एमसीक्यू बहुविकल्पीय, जैसे कि आपको पता है बहुविकल्पीय, भूगोल, इतिहास, नागरिक शास्त्र सब में से आएंगे, ठीक है। वस्तुनिष्ठ प्रश्न मीन्स जैसे कि सही गलत खाली था, ये एक एक नंबर के चार आएंगे। सबसे पहले हम भूगोल की बात कर रहे हैं। फिर दो दो नंबर वाले वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। उसके बाद शॉर्ट क्वेश्चंस आएंगे तीन तीन नंबर वाले दो क्वेश्चन, और फिर उसके बाद मैप आएगा आपको, नक्शा आएगा एक एक नंबर के सात था आएंगे, उनको आपको जो है नक्शे में भरना होगा। इतिहास में बीस नंबर की आपकी इतिहास आएगी, उसमें एक एक नंबर के चार क्वेश्चन होंगे, दो दो नंबर के दो क्वेश्चन होंगे, तीन तीन नंबर के चार क्वेश्चन होंगे, ठीक है। इसी तरीके से आपका नागरिक शास्त्र देख लेते हैं। नागरिक शास्त्र एक एक नंबर, पूरी नागरिक शास्त्र आपकी चौदह नंबर की आएगी, एक एक नंबर के चार क्वेश्चन, दो दो नंबर के चार क्वेश्चन और तीन तीन नंबर के दो क्वेश्चन। इस तरीके से आपका पेपर का पैटर्न होगा, ठीक है। तो ये इस तरीके से अंक वर्ण दे रखी है पूरी कि किस तरीके से आपका आएगा, ठीक है। तो आपको जैसे मैंने बताया है उसी हिसाब से आएगा। तो इसके ऊपर मैं डिटेल वीडियो बना चुकी हूँ, अगर आपने उसको नहीं देखा तो आप चैनल पे जाके प्लेलिस्ट में क्लास एट की प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर ये है आपका फुल्ली सॉल्व सैंपल पेपर जो कि बोर्ड की तरफ से आया है। सबसे पहले आपके ये बहुविकल्पीय प्रश्न है, ठीक है। तो यहाँ पर बहुविकल्पीय प्रश्न जो भी है पंद्रह प्रश्न हैं, उसमें हर एक प्रश्न के आंसर साथ में दिए हुए हैं। तो आप यहाँ से इसको पढ़ के इसको एक बार रिवाइज़ कर लो। कई बार बोर्ड के सैंपल पेपर में, पेपर में से कुछ ना कुछ पेपर में आ ही जाता है, ठीक है। ये बोर्ड का सैंपल पेपर है तो हो सकता है मे बी आपका कुछ ना कुछ इसमें से हेल्प हो जाए। तो जितने ज़्यादा ज़्यादा अब इस टाइम में सिलेबस तो आपका कवर हो ही गया है, सैंपल पेपर रिवीजन करना है, जितने सैंपल पेपर आपको मिले ज़्यादा से ज़्यादा उतने आप रिवाइज़ करो, ठीक है। ये थोड़ा सा ब्लर हो गया है, थोड़ा सा आप देखना ध्यान से तो दिख जाएगा, ठीक है। वीडियो पर ट्वेंटी फाइव लाइक कर दो, मैं इसकी पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगी आपको। इसके लिए अपने फ्रेंड्स के साथ फटाफट शेयर करो और ताकि इस पर लाइक्स आ जाए, तो फिर मैं आपकी जो है ये पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगी टेलीग्राम पे, ठीक है। और टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना क्योंकि और भी पेपर में आपकी यहाँ पर हेल्प होने वाली है, ठीक है। नेक्स्ट ये भूगोल के देखो एक एक नंबर के चार क्वेश्चन तो यहाँ पर सारे दिए हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दो सही गलत दिया है और दो खाली था दिया हुआ है, ठीक है। इस तरीके से आगे दो दो नंबर वाले क्वेश्चन साथ में इनके आंसर भी हैं। आगे देख लेते हैं, ठीक है। ये आपके ती, तीन तीन नंबर वाले क्वेश्चन, तो ये आंसर ज़रूरी नहीं आप ये वाले आंसर करना, आप आंसर आपने जो लर्न किए ना वही कर लेना, ठीक है। तो ये सारे आंसर दिए, मैं स्क्रॉल कर रही हूँ, आपको जहाँ लगता है मैं तेज़ स्क्रॉल कर रही हूँ आप उसको पॉज करके कर लेना, ठीक है। इस तरीके से देखो ये आपका है था जो कि आपको भारत के नक्शे विच भरना है, ठीक है। आगे इतिहास एक एक नंबर के चार क्वेश्चन, तो ये देखो ये एक एक नंबर के चार क्वेश्चन हो गए। आगे जो है दो दो नंबर वाले, दो दो नंबर वाले दो क्वेश्चन, उसके बाद ये हो गए आपके तीन तीन नंबर वाले एक क्वेश्चन, ये एक के साथ चॉइस आएगी उसका दूसरा क्वेश्चन, ठीक है। सारा आंसर दिया हुआ है, अगर आपने आंसर अपना पढ़ा हुआ है तो उसी को लिखना, ठीक है, क्योंकि अलग अलग आंसर याद करोगे तो फिर आप कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। प्लासी दी लड़ाई दे नोट लिखो या फिर अठारह सौ सत्तावन का ये क्वेश्चन दोनों में से एक करना है, तो इनमें से कोई भी आप कर लेना, ठीक है। वैसे आप अभी बोर्ड की तैयारी के लिए जा रहे हो तो आप ये नहीं कि एक ही करना, आपने सारा ही करना है, ठीक है, कोई भी आ सकता है वहाँ पर। तो ये सारे आंसर्स दिए हुए हैं, इसको आप रिवाइज कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट है नागरिक शास्त्र। नागरिक शास्त्र में भी आपको एक एक नंबर के चार क्वेश्चन, तो ये हो गए एक एक नंबर के आपके चार क्वेश्चन। उसके बाद दो दो नंबर वाले दो क्वेश्चन, एक क्वेश्चन ये हो गया और दूसरा क्वेश्चन ये हो गया। आगे तीन तीन अंका वाले क्वेश्चन, ठीक है, साथ में आंसर दिए हुए।
जहाँ आपको लगता है मैं वीडियो तेज कर रही हूँ तो आप वहाँ पे वीडियो पॉज करके कर लेना, ठीक है। Okay students, I hope video helpful हुई हो। तो ये तो आपका एक फुल्ली सॉल्व जो है बोर्ड का सैम्पल पेपर था, ठीक है। एक एक्स्ट्रा और फुल्ली सॉल्व सैम्पल पेपर मैं आपको बता रही हूँ, आप इसको भी रिवाइज़ कर लेना, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दोनों ही सैम्पल पेपर आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, साथ ही प्रैक्टिस पेपर भी मिलेगा। बस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहो ताकि वीडियो ज़्यादा बच्चों तक पहुंच जाए और सारे बच्चे टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाएं, ताकि उनको भी जो है इसकी हेल्प मिल सके, ठीक है। आपको अगर वीडियो ब्लर लग रही हो तो आप अपने, अ, वीडियो की जो है रिजोल्यूशन बढ़ा लेना। कई बार आपकी रिजोल्यूशन कम होती है जिसके कारण आपको जो है अक्षर जो है ब्लर दिखाई देते हैं, ठीक है। और नहीं तो जितने आपको क्लियर दिखाई दे रहे हैं आप उसको देख लो, और बाकी जैसे ही लाइक कंप्लीट कर दोगे जैसे ही आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। तो मैं धीरे धीरे स्क्रॉल कर रही हूँ, जहाँ आपको लगता है ना कि रोक के पढ़ना है आप उसको रोक के पढ़ लेना, ठीक है। बाद में मैं आपको इम्पोर्टेंट इसके मैप वगैरह भी बताऊंगी ताकि आपकी एग्ज़ाम में जो है अच्छे से हेल्प हो सके।